हम जींद विधानसभा के बरसोड़ा गांव में हैं। हम एक बुजुर्ग के साथ हैं। बुजुर्ग से जानना चाहेंगे कि वो क्या चाहते हैं और कैसी राजनीति चाहते हैं कि जींद में कैसा माहौल होना चाहिए। क्या नाम है जी आपका?
बलवान है।
कितनी उम्र है?
तिहत्तर साल है।
आप बताओगे जिस तरह की ये भी आज की राजनीति उपचुनाव होने लग रहा है जींद में, जींद में होने लग रहा है, तो आप क्या कहना चाहोगे इसके बाद?
इसके बारे में ये कहना चाहूँगा, सबसे पहली बात कि जो बुजुर्गों को छोड़ेगा, हमारे माँ बाप को जो छोड़ दिया, हम कहाँ जाएंगे और क्या करेंगे? हमें देश निकाला दो।
तो जिस तरह से कहा जा रहा है कि बुजुर्गों की रोटी बंद कर दी जाए तो
कौन करेगा? कौन करेगा जी बुजुर्ग रोटी? बुजुर्ग उनका नाम ही नहीं करांदे। हमारी जमीन जायदाद पैतृक है, कहीं भी हो, वो कौन है करने वाले? अगर हमारे नेताजी इस हमारे दुष्यंत का है, दिग्विजय का है, उसकी जायदाद नहीं करेंगे, क्या करेंगे? क्या नैना जी करेंगी? ठीक है, नेता है, धन है उनके पास, वो लकोगे, वो बरतो अपना, बरत लो जितना है, आगे उनकी मर्जी, पब्लिक जो करेगी।
तो उन लोगों ने किस तरह देखो आप?
हमें घटिया तरीके से देखते हैं उनको, गद्दारी के हिसाब से लगाओ या माँ बाप की सेवा जो नहीं करता वो एक किस्म का गद्दार ही है। एक देश का गद्दार होता है, एक माँ बाप का। हम माँ बाप का गद्दार समझते हैं उसको, असली औलाद नहीं।
तो आप जो है ये चुनाव हो रहा है, इसमें किस किस सपोर्ट करना चाहेंगे और किसको आप, आप, आप जो है लंबे समय से किससे जुड़े हुए हैं?
हम लंबे समय से चौधरी देवीलाल के साथ जुड़े हुए हैं।
तो चौधरी देवीलाल के साथ क्यों जुड़े हुए हैं? क्या लगता था, क्या अच्छी उनकी लगता?
हमारे से तो बड़ी उम्र का था, हम तो पब्लिक, हमारे बाप भी ताऊ कहा करते, हम भी ताऊ कहते हैं, छोटे बच्चे भी ताऊ कहते हैं, आज की जनरेशन भी ताऊ कहती है देवीलाल को। चाचा नेहरू थे, कोई खासियत नहीं थी इसके अंदर। हम हरियाणा वासी जो हैं खासियत मानते हैं देवीलाल जी होंगे, श्री देवीलाल जी के लिए।
तो क्या लगता है कि उनके पुत्र omprakashchautala जैसे लोगों को नौकरियां दी, नौकरियां देने के बाद आज जेल में है?
भाई वो तो उसने दी, उसका तो कोई हक भी नहीं था नौकरी देने का। चौधरी साहब ने दी है, चौटाला जी ने, ओम प्रकाश जी ने, जेल काट रहे हैं, उसके साथ वो भी गया। क्यों? उसने वो चलाया था न कि ओम प्रकाश ने नौकरी दी, उसने अजय ने नौकरी दी, नौकरी चौटाला ने दी, उसके साइन हुए तो नौकरी मिली। चलो नौकरी दी, किसी का भी पेट पड़ा है, वो भी बाहर हो गए, सारा कुछ हो गया, वो कोई नहीं, सजा काटाऊंगा आ जाएंगे। चौधरी साहब का फिर भी आदर है।
जेल है, क्या बात है। हम्म और पूछो जी।
क्या आप कितना आदर करते हैं चौधरी साहब का?
चौधरी साहब का आदर हमारे बाप होता है कि एक होते हैं दादाजी, दादाजियों के समान करते हैं। वैसे उम्र में दस साल बड़ा, पंद्रह साल बड़ा होगा,
तो आप देख सकते हैं कि जैसे कि
उम्र वाली कोई बात नहीं, लेकिन हम आदर करते हैं बुजुर्ग का।
वृद्ध ने बताया, आज इन बुजुर्गों ने बताया है कि हम लंबे समय से जननायक चौधरी देवीलाल जी के साथ जुड़े थे और उन्होंने ये भी कहा कि जो पोते दादा की सेवा नहीं कर सकते तो ऐसा नहीं करना चाहिए और उन्हें दादा की बात माननी चाहिए, ये बुजुर्गों का कहना है।